आज का आज का जो पहला वर्ड है वो है इंडिफेटिजेबल, ठीक है। तो इंडिफेटिजेबल क्या होता है, देखो यहाँ पे पिक में आप देख सकते हो, ठीक है। जो इसका डेफिनेशन होता है एबल टू वर्क और continue for a very long time without becoming tired. तो पिक्चर में तो वही शो कर रहा है, वो बहुत सारे काम कर रहा है, फिर भी उसका जो चेहरा देखो हंसमुख है, वो टायर्ड नहीं है। तो वो बंदा जो मतलब जल्दी थकता नहीं है उसे बोलते हैं इंडिफेटिजेबल। देखो समझने के लिए इंडिफेटिजेबल यहाँ पे है और ये इन लगा हुआ आगे, ठीक है, डिफेटिजेबल में। तो इन किसी भी चीज़ में अगर लग जाए कोई वर्ड में तो उसका जो है सो एकदम उल्टा मीनिंग कर देता है। तो डिफेटिजेबल का ये उल्टा हो गया, ठीक है। ये भी समझना है कि ये इसका ये सो एंटोनिम भी है, ठीक है। आप समझ गए होंगे पहला वर्ड। तो सेकंड वर्ड देखते हैं, स्लम्पेड। स्लम्पेड मतलब क्या होता है, तो सिट और fall down suddenly and heavily, ठीक है। तो पिक में देखो ये क्या हो रहा है, ये सो गया एकदम। तो हम लोग क्या करते हैं, पढ़ते पढ़ते कभी कभी कुर्सी पे ही सो जाते हैं या माथा जो चक्कर ज़्यादा नींद लग रहा है तो गिर जाते हैं, तो उसी को बोलते हैं स्लम्पेड, ठीक है। स्लम्पेड मतलब क्या होता है आप समझ गए होंगे, ठीक है। और तीसरा जो हमारा है वो है बर्जनिंग। बर्जनिंग मतलब क्या होता है, टू ग्रो और डेवलप क्विकली। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो आ, कोई भी चीज़ जो तुरंत ग्रो कर जाता है और डेवलप करता है उसे क्या बोलेंगे, बर्जनिंग, ठीक है। देखो मतलब जैसे आ, पेड़ पौधे का हम लोग सीड्स बोते हैं तो वो तुरंत देखो किस प्रकार से निकल रहा है पीक में। तो ये लत जो होता है ये बहुत जल्दी हम डेवलप करता है, ग्रो करता है। तो कोई भी चीज़ जो किसी भी सेंस में अगर वो जल्दी क्विकली ग्रो कर जाए तो उसे बोलेंगे बर्जनिंग, ठीक है। अगला है debacle. Debacle a great disaster और कंप्लीट फेलियर कैटास्ट्रॉफी, ठीक है। तो एक बहुत बड़ा डिसास्टर मतलब होता है संकट। अगर बहुत बड़ा संकट हो, फेलियर हो जाए उसमें, तो उसे कैटास कैटास्ट्रॉफ भी बोलते हैं और डिबैकल भी बोलते हैं। इससे ये देखो यहाँ पे पिक मुझे दिखा रहे हैं, इसमें क्या है, ये बहुत बड़ा एक मतलब डिसास्टर हो रहा है, एक नाव पूरा डूब जाएगी तो उसमें कितने सारे लोग हैं, वो, वो संसाधन है वो सब खत्म हो जाएंगे, तो उसे बोलेंगे डिबैकल, ठीक है। अगला जो हमारा वर्ड है वो है इम्प्रोवाइज, ठीक है। ये काफ़ी कॉमन वर्ड बोल सकते हैं क्योंकि ये ये सबको एक बार मात हो जाएगा। देखो created created and performed spontaneously spontaneously और विथआउट प्रिपरेशन, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, इम्प्रोवाइज, ठीक है। और इम्प्रोम्प्टू भी इम्प्रोम्प्टू भी बोलते हैं उसी को, ठीक है, इम्प्रोवाइज का को ही। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जैसे आप भाषण देते हो या कुछ भी चीज़ देते हो, स्पीच देते हो, तो वो जब आप बिना प्रिपरेशन के दे रहे हो जो स्पीच, जैसे कॉलेज में अगर कोई इंस्पेक्टर आ गए इंस्पेक्शन के लिए, ठीक है, स्कूल में, जब स्कूल टाइम में थे तो आते थे, वो तुरंत उठते थे, आते थे, बोलते थे कि ठीक है बालक तुम उठो, बच्चे तुम उठो और ये इसके बारे में बताओ, ठीक है, सडनली पूछ देते। तो उस टाइम जो हम जो बताते थे या स्पीच देते थे या कोई कुछ बोलते थे, वो क्या हमारा फर्स्ट टाइम है, बिना पर मतलब प्रैक्टिस किए हुए, तो उसे हम लोग बोलते हैं improvise. Thank you for listening.